C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 4, आधारभूत ज्यामितीय Avdharnayein, पृष्ठ 74। 4.1 भूमिका। ज्यामिति का एक लंबा और शानदार बहुमूल्य इतिहास है। शब्द ज्यामिति यानी जियोमेट्री यूनानी शब्द जियोमीट्रॉन का अंग्रेजी तुल्य है। जिया यानी जियो का अर्थ है भूमि और मीट्रॉन का अर्थ है मापना। इतिहासकारों के अनुसार प्राचीन समय में ज्यामितीय Avdharnayein संभवतः कला, वास्तुकला या शिल्पकला अर्थात आर्किटेक्चर और भूमि मापन की आवश्यकताओं के कारण विकसित हुईं। इनमें वे अवसर भी सम्मिलित हैं जब खेतीहर की भूमि की परिसीमाओं यानी बाउंड्रीज को बिना किसी शिकायत की संभावना रखते हुए अंकित किया जाता था। वैभवपूर्ण राजभवनों, मंदिरों, झीलों, बांधों और नगरों के निर्माणों, कला और वास्तुकला या शिल्प ने इन अवधारणाओं को और उजागर किया। आजकल भी कला, मापन, वास्तुकला, इंजीनियरिंग यानी इंजीनियरिंग, कपड़ों के डिजाइन इत्यादि के सभी रूपों में ज्यामितीय अवधारणाओं का प्रभाव देखा जा सकता है। आप विभिन्न प्रकार की वस्तुओं जैसे बक्स यानी पेटी, मेज, पुस्तक, अपने स्कूल में लंच ले जाने के लिए खाने के डिब्बे, गेंद जिससे आप खेलते हैं आदि को देखते हैं और उनका प्रयोग भी करते हैं। इन सभी वस्तुओं के भिन्न-भिन्न आकार यानी शेप्स होते हैं। जो रूलर आप प्रयोग करते हैं और पेंसिल जिससे आप लिखते हैं वे सीधी यानी स्ट्रेट हैं। एक चूड़ी, एक रुपए का सिक्का या एक गेंद के चित्र गोल यानी राउंड प्रतीत होते हैं। पृष्ठ 75। यहाँ आप कुछ रोचक तथ्यों के बारे में पढ़ेंगे जो आपके चारों ओर उपस्थित आकारों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने में आपकी सहायता करेंगे। 4.2 बिंदु। कागज पर एक पेंसिल के नुकीले सिरे से एक चिन्ह यानी डॉट अंकित कीजिए। सिरा जितना नुकीला होगा, चिन्ह उतना ही सूक्ष्म यानी छोटा होगा। लगभग एक बिना दिखाई देने वाला सूक्ष्म चिन्ह आपको एक बिंदु की अवधारणा का आभास कराएगा। बिंदु यानी पॉइंट एक स्थिति या अवस्थिति यानी लोकेशन निर्धारित करता है।
बिंदु के लिए कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। परकार का सिरा, पेंसिल का नुकीला सिरा, एक सुई का नुकीला सिरा। यदि आप किसी कागज़ पर मान लीजिए तीन बिंदु अंकित करें तो आपको इनमें भेद बताने की आवश्यकता पड़ेगी। इसके लिए इन्हें अंग्रेज़ी के बड़े अक्षर ए, बी, सी इत्यादि से व्यक्त किया जाता है। यहाँ तीन बिंदु ए, बी, सी दिखाए गए हैं। इन बिंदुओं को बिंदु ए, बिंदु बी और बिंदु सी पढ़ा जाता है। बिंदु निस्संदेह बहुत छोटे होने चाहिए। प्रयास कीजिए। एक, अपनी पेंसिल के नुकीले सिरे से एक कागज़ पर चार बिंदु अंकित कीजिए तथा उन्हें नाम ए, सी, पी और एच दीजिए। इन बिंदुओं को विभिन्न प्रकारों से नाम दीजिए। नाम देने का एक प्रकार संलग्न आकृति के अनुसार हो सकता है। यहाँ चार बिंदु ए, सी, पी और एच दिखाए गए हैं। दो, आसमान में एक तारा हमें एक बिंदु की अवधारणा का आभास कराता है। अपने दैनिक जीवन से इसी प्रकार की पाँच स्थितियाँ चुनकर दीजिए। पृष्ठ छिहत्तर, चार दशमलव तीन, Rekhakhand. एक कागज़ को मोड़िए और फिर उसे खोल लीजिए। क्या आपको कोई मोड़ का निशान दिखाई देता है? इससे एक Rekhakhand यानी लाइन सेगमेंट की अवधारणा का आभास होता है। इसके दो अंत बिंदु यानी एंड पॉइंट्स ए और बी हैं। एक पतला धागा या डोरी लीजिए। इसके दोनों सिरों को कसकर पकड़िए ताकि धागे में कोई ढील न रहे। यह एक Rekhakhand निरूपित करता है। हाथों से पकड़े हुए सिरे इस Rekhakhand के अंत बिंदु हैं। Rekhakhand के कुछ उदाहरण निम्नलिखित हैं। एक बक्स का किनारा, एक ट्यूबलाइट, एक पोस्ट कार्ड का किनारा। अपने आसपास से रेखाखंडों के कुछ और उदाहरण देने का प्रयत्न कीजिए। एक कागज़ पर दो बिंदु ए और बी अंकित कीजिए। इन दोनों बिंदुओं को सभी संभव रास्तों से जोड़ने का प्रयत्न कीजिए। आकृति चार दशमलव एक में ये दिखाया गया है। ए से बी तक का सबसे छोटा रास्ता क्या है? ए और बी को जोड़ने वाला यह सबसे छोटा रास्ता, इसमें बिंदु ए और बी भी सम्मिलित हैं, जो संलग्न आकृति चार दशमलव एक में दर्शाया गया है, एक Rekhakhand है। इसे ए बी के ऊपर एक छोटी रेखा या बी ए के ऊपर एक छोटी रेखा से व्यक्त किया जाता है। बिंदु ए और बी इस Rekhakhand के अंत बिंदु हैं।
प्रयास कीजिए। एक, संलग्न आकृति में दिए रेखाखंडों के नाम दीजिए। आकृति चार दशमलव दो। क्या ए प्रत्येक Rekhakhand का एक अंत बिंदु है? पृष्ठ सतहत्तर। चार दशमलव चार। एक रेखा। कल्पना कीजिए कि ए से बी तक के Rekhakhand, अर्थात ए बी को ए से आगे एक दिशा में और बी से आगे दूसरी दिशा में बिना किसी अंत के विस्तृत किया गया है। आकृति को देखिए, आपको रेखा यानी लाइन का एक उदाहरण प्राप्त हो जाएगा। क्या आप सोचते हैं कि आप कागज़ पर पूरी रेखा खींच सकते हैं? नहीं। क्यों? दो बिंदुओं ए और बी से होकर जाने वाली रेखा को ए बी और उसके ऊपर दोनों तरफ़ बढ़ती हुई एक रेखा के चिन्ह से निरूपित करते हैं। ये दोनों दिशाओं में अनिश्चित रूप से विस्तृत होती है। इस पर असंख्य बिंदु स्थित होते हैं। इनके बारे में सोचिए। रेखा को निश्चित करने के लिए दो बिंदु पर्याप्त हैं। हम कहते हैं कि दो बिंदु एक रेखा निर्धारित यानी डिटरमिन करते हैं। संलग्न आकृति आकृति चार दशमलव तीन रेखा पी क्यू की है। कभी-कभी एक रेखा को एल जैसे अक्षर से भी व्यक्त किया जाता है। चार दशमलव पाँच प्रतिच्छेदी रेखाएँ। संलग्न आकृति चार दशमलव चार को देखिए। इसमें दो रेखाएँ एल एक और एल दो दर्शाई गई हैं। ये दोनों रेखाएँ बिंदु P से होकर जाती हैं। हम कहते हैं कि रेखाएँ L1 और L2 बिंदु P पर प्रतिच्छेद यानी इंटरसेक्ट करती हैं। यदि दो रेखाओं में एक उभयनिष्ठ बिंदु हो तो वे प्रतिच्छेदी रेखाएँ यानी इंटरसेक्टिंग लाइंस कहलाती हैं। प्रतिच्छेदी रेखाओं के कुछ उदाहरण निम्न हैं। आपकी अभ्यास पुस्तिका के दो संलग्न किनारे, अंग्रेज़ी वर्णमाला का अक्षर X, परस्पर काटती हुई सड़कें, इनके चित्र आकृति चार दशमलव पाँच में दर्शाए गए हैं। प्रतिच्छेदी रेखाओं के युग्मों के कुछ और उदाहरण ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। पृष्ठ अठहत्तर, इन्हें कीजिए। एक कागज़ लीजिए, इसे दो बार मोड़िए और मोड़ के निशान बनाइए ताकि दो प्रतिच्छेदी रेखाएँ प्राप्त हो जाएँ और चर्चा कीजिए। ए, क्या दो रेखाएँ एक से अधिक बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर सकती हैं? बी, क्या दो से अधिक रेखाएँ एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद कर सकती हैं?
चार दशमलव छह Samantar Rekhayein. आइए आकृति चार दशमलव छह में दर्शाई गई मेज को देखें। इसका ऊपरी सिरा ए बी सी डी सपाट यानी फ्लैट है। क्या आप कुछ Rekhakhand और बिंदु देख पा रहे हैं? क्या यहाँ प्रतिच्छेदी रेखाएँ हैं? हाँ, रेखा ए बी और रेखा बी सी बिंदु बी पर प्रतिच्छेद करती हैं। कौन सी रेखाएँ सी पर प्रतिच्छेद करती हैं और कौन सी रेखाएँ डी पर प्रतिच्छेद करती हैं? क्या रेखाएँ ए डी और सी डी परस्पर प्रतिच्छेद करती हैं? क्या रेखाएँ ए डी और बी सी परस्पर प्रतिच्छेद करती हैं? आपने देखा कि मेज के ऊपरी पृष्ठ पर कुछ रेखाएँ हैं जो परस्पर प्रतिच्छेद नहीं करती, उन्हें कितना भी बढ़ाया जाए। रेखा ए डी और रेखा बी सी ऐसी रेखाओं का एक युग्म बनाती हैं। मेज के ऊपरी सिरे पर क्या आप रेखाओं का कोई ऐसा ही अन्य युग्म जो कहीं नहीं मिलती बता सकते हैं? ऐसी रेखाएँ जैसी मेज में ऊपरी सिरे पर हैं, जो प्रतिच्छेद नहीं करती, Samantar Rekhayein यानी पैरेलल लाइंस कहलाती हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। आप समांतर रेखाओं को और कहाँ देखते हैं? इनके दस उदाहरण ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। यदि दो रेखाएँ ए बी और सी डी समांतर हों तो हम इन्हें सांकेतिक रूप में रेखा ए बी और फिर दो खड़ी रेखाएँ और फिर रेखा सी डी के रूप में लिखते हैं। पृष्ठ उनासी। यदि दो रेखाएँ L1 और L2 समांतर हैं तो हम L1 दो खड़ी रेखाएँ L2 लिखते हैं। क्या आप नीचे दी आकृति में Samantar Rekhayein बता सकते हैं? यहाँ तीन आकृतियाँ दी गई हैं। रूलर यानी स्केल के सम्मुख किनारे, रेल की पटरी और खिड़की की सलाखें। चार दशमलव सात Kiran. Kiran यानी रे के लिए कुछ निम्नलिखित मॉडल हैं। एक लाइट हाउस से निकली हुई प्रकाश की किरणें, टॉर्च से निकली प्रकाश की किरणें, सूर्य की किरणें। Kiran रेखा का एक भाग होता है। यह एक बिंदु से प्रारंभ होती है, जिसे प्रारंभिक बिंदु यानी इनिशियल पॉइंट कहते हैं, और एक दिशा में बिना किसी अंत के विस्तृत होती है।
यहाँ दाईं ओर Kiran की दी हुई आकृति आकृति चार दशमलव सात को देखिए। इस Kiran पर दो बिंदु दर्शाए गए हैं। ये हैं ए ए जो प्रारंभिक बिंदु है, बी पी जो Kiran पर एक अन्य बिंदु है। हम इसे ए पी और उसके ऊपर एक दिशा में बढ़ती हुई Kiran के चिन्ह से व्यक्त करते हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। यदि PQ एक Kiran है तो A इसका प्रारंभिक बिंदु क्या है? B बिंदु Q Kiran पर कहाँ स्थित होता है? C क्या हम कह सकते हैं कि Q इस Kiran का प्रारंभिक बिंदु है? पृष्ठ 80। प्रयास कीजिए। एक, सामने दी आकृति आकृति चार दशमलव आठ में दर्शाई गई किरणों के नाम लिखिए। दो, क्या T इन सभी किरणों का प्रारंभिक बिंदु है? संलग्न आकृति चार दशमलव नौ में एक Kiran ओ ए दी है। ये O से प्रारंभ होती है और A से होकर जाती है। यह Kiran बिंदु B से होकर भी जाती है। क्या आप इसे Kiran OB भी कह सकते हैं? क्यों? यहाँ Kiran OA और Kiran OB एक ही Kiran को दर्शाते हैं। क्या हम Kiran OA को Kiran AO लिख सकते हैं? क्यों या क्यों नहीं? पाँच किरणें खींचिए और उनके उचित नाम लिखिए। इन किरणों के सिरे पर लगे तीर क्या दर्शाते हैं? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.